नमस्कार। आज ये मेरा सौभाग्य है कि गुरुदेव Karanth जी के बारे में मुझे अपने मन की कुछ बात करनी है। गुरुदेव से क्या सीखा, गुरुदेव क्या थे, क्या नहीं थे। मैं Rangmandal के शुरुआत के दिनों का पहले बैच का उनका विद्यार्थी हूँ। Rangmandal शुरू होने से पहले मैं Karanth जी को बिल्कुल नहीं जानता था। वो कौन हैं, क्या करते हैं, उनका व्यक्तित्व क्या है, उनके कार्यों से भी परिचित नहीं था। Rangmandal जब बना और उसमें जब मैं चुना गया तो पहले दिन पता चला कि ये हैं Karanth जी, जिन्हें देखते से ही लगता था ये कोई प्रोफेसर हैं, जिनके चेहरे पर एक तेज है, आंखों में एक चमक है, वाणी में खनक है। उन्होंने हम सभी कलाकारों का को अपना परिचय दिया और हम लोगों से भी हमारा परिचय लिया। ये पहले एक आदान प्रदान हुआ कि आप कौन हैं और मैं क्या हूँ। तो यहाँ से शुरू हुई Karanth जी के साथ एक हमारी यंग रंग यात्रा। Karanth जी ने हमें सभी ऐसे, हम सभी कलाकारों को इस तरह से चुना था जो थोड़ा बहुत रंगमंच के बारे में जानते थे, या हम कहें कि कच्ची मिट्टी की तरह थे, जिन्हें Karanth जी एक आकार देना चाहते थे। हम सभी को शिद्दत से खूब रौंदा गया, पीसा गया और हमारी क्षमता को बढ़ाया गया। रोज़ सुबह व्यायाम की कक्षा होती थी, संगीत की कक्षा, नाट्य पाठ और नाट्य विद्या की जानकारी दी जाने लगी। Karanth जी रोज़ एक घंटा लेक्चर देते थे, जिसमें बताते थे कि आपको क्या-क्या सीखना और करना चाहिए। Karanth जी संगीत में तो पारंगत थे ही, उन्हें अद्भुत संगीत का ज्ञान था और साथ ही वो नया संगीत सृजन करने में भी अद्भुत थे। Karanth जी कहते थे कि कलाकार को अपने पूरे शरीर का ज्ञान होना चाहिए। एक कलाकार का जो शरीर है वो एक वाद्य यंत्र की तरह होता है कि आपको पता होना चाहिए कि आपका बोलने का स्वर क्या है, आप कैसे बैठते हैं, कैसे उठते हैं, आपके हाव भाव क्या हैं, क्या अंदाज़ हैं। और उसमें सबसे पहले आपको कर्ण संस्कार सीखना चाहिए कि सामने वाला क्या बोल रहा है और वो क्या कह रहा है और क्या और कैसे कह रहा है और किस लिए कह रहा है। फिर उसको सुनने के बाद ही आप उसे उत्तर देंगे तो सहजता होगी और आपको सहायता मिलेगी। सुनना बहुत ज़रूरी है सामने वाले को, तो आप प्रतिक्रिया दे सकते हैं। और साथ ही कलाकार को ऑब्जर्वेशन ज़रूर करना चाहिए। Karanth जी कहते थे कि ऑब्जर्वेशन से बड़ा स्कूल कोई दूसरा नहीं है।
जब कभी हम कोई किरदार करने जाते हैं तो या तो वो हमारे लिए काल्पनिक होता है या हमारा देखा हुआ या पढ़ा हुआ होता है या उसमें हम कुछ नया करने की कोशिश करते हैं। ये संभावना हमेशा रहती है। हर किरदार का वो कहते थे कि एक बैकग्राउंड होता है, वो कौन है, क्या है, कहाँ से आया, क्या करता है, वो ऐसा है तो क्यों है, उसके पीछे कारण क्या है, ये कलाकार को जानना बहुत ज़रूरी है। Karanth जी संगीत के संवाद, संगीत के संवादों को, या ये कहें कि संगीत से संवादों को जोड़ते थे। वो कहते थे कि कलाकार को अपना डिक्शन, वॉल्यूम, पिच, प्रेजेंटेशन, उस पर ध्यान देना चाहिए। Karanth जी के संपूर्ण अध्यापक प्रोफेसर थे और रचयिता थे। नई परिकल्पना और नया प्रयोग हमेशा करते रहते थे। खासकर नाटकों में वो बैकग्राउंड म्यूज़िक, जिसमें वो पत्थर, लकड़ियाँ या टीन, डब्बे, अ, मतलब पूरा दृश्य एक बंधा रहे, उसका प्रयोग करते थे। Karanth जी के साथ अक्सर मैं सफ़र में जब रहता था तो बस में सबसे आगे उनकी सीट पर उन्हीं के साथ में बैठने का सौभाग्य मुझको मिला और मुझे बातों ही बातों में उन्होंने बहुत कुछ सिखाया और मैं भी उनसे कई प्रश्न करता था जिससे मुझे बहुत सीखने को मिलता था। तो उन्होंने ऐसे ही बैठे-बैठे एक गुरु शिष्य परंपरा सी मेरे साथ में शुरू कर दी थी और मुझसे कहते थे कि आपके मन में जो भी सवाल आए वो किया करें तो आपको सीखने को मिलेगा। तो मुझे उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला। अ, कई नाटकों के प्रमुख पात्रों का उन्होंने मुझे सब्स्टिट्यूट बनाया और कहा कि ये बात आप अपने साथियों को किसी को भी नहीं कहेंगे। आप जो नाटक हैं है वदन, घासीराम कोतवाल या दूसरे नाटक, उनके मुख्य किरदारों को चुपचाप तैयार करके रखें। कभी हो सकता है कि कोई घटना घट जाए या किसी वजह से किसी कलाकार के साथ या नाटक में विघ्न आ जाए तो नाटक रुकना नहीं चाहिए, एक दूसरा कलाकार वहाँ तैयार रहे, तो आपको तैयार रहना चाहिए। तो ये सभी कलाकारों को चाहिए कि वो दूसरे कलाकार को भी ऑब्ज़र्व करें कि कल अगर कुछ हो जाए तो वो उसको करने के लिए तैयार रहे। तो ये Karanth जी ने वो कहा और मुझसे कहा कि आप एक वचन और दीजिए कि आप जीवन भर अभिनय को नहीं छोड़ेंगे, भले ही आप थिएटर करें या फिल्मों में जहाँ जाएं, भविष्य आपको जहाँ ले जाए, जो भी आपका मन है, लेकिन आप इसको नहीं छोड़ेंगे। और वो मैं आज तक निभा रहा हूँ। Karanth जी को फिल्मों का बहुत अच्छा ज्ञान था। उन्होंने कई फिल्में, डॉक्यूमेंट्री फिल्में डायरेक्ट की और कई बड़ी फिल्मों में उन्होंने म्यूज़िक दिया, जिसके लिए उसको उनको नेशनल अवार्ड भी मिले। हमारी Rangmandal रेपर्टरी में भी कई कलाकार ऐसे थे जिनकी प्रतिभाओं को Karanth जी ने शुरू से ही पहचान लिया था और उन पर काम करना शुरू कर दिया था।
जिसमें स्टेज की डिज़ाइन, लाइटिंग, म्यूज़िक, वेशभूषा डिज़ाइन और जो थिएटर के अभिनय के दूसरे आयाम से उनकी जानकारी देना, जिसमें उन्होंने हमको सिखाया folk art, martial art, folk music के बारे में शिक्षा दिलवाई, हमें अपनी क्षेत्रीय भाषाओं का ज्ञान दिलवाया। कई नाटकों को हमने किया जिसमें हमने बुंदेलखंडी में, मालवी में, छत्तीसगढ़ी शैली में नाटकों की प्रस्तुति की। Karanth जी सबसे ज़्यादा ध्यान देते थे अनुशासन पर। वो कहते थे कि अनुशासित होना बहुत ज़रूरी है और कमिटमेंट। आप दुनिया से झूठ बोल सकते हैं, अपने आप से कभी झूठ ना बोलें। अगर आपने किसी को समय दिया है या किसी कार्य को समय दिया है तो उसको पूरा करें और समय का सदुपयोग करें। खाली समय में आप पढ़ें, लिखें, दुनियादारी के बारे में जानें, पहचानें। वो कहते थे कि कलाकार को रोज़ डायरी लिखने की आदत होनी चाहिए, उसके पास अपना एक पर्सनल किट बैग होना चाहिए जिसमें कागज़, कलम, स्क्रिप्ट, किताबों के अलावा सुई धागा भी हो। Karanth जी ने शुरू से ही हम लोगों की कमियां और हमारे अंदर जो गुंजाइश थी वो ढूंढना शुरू कर दी थी। जैसे हमारे साथ जो कलाकार थे उसमें जयंत देशमुख थे और शरद शबल जो स्टेज डिज़ाइन में और पोस्टर डिज़ाइन में माहिर थे, उनको पहले से थोड़ा ज्ञान भी था। और उसके अलावा जैसे कि हमारे कुछ और साथी थे, उनको संगीत में अच्छा ज्ञान था। कटहरिया जी थे, राजेंद्र अवस्थी थे, द्वारका भाई थे, मौर्या थे। ये संगीत में उनको हमेशा रखते थे साथ में और मुझे मौका देते थे वो नृत्य और मार्शल आर्ट में, जो हमने आ, सीखा था। कुछ फोक नृत्य सीखे थे गुरु राम प्रसाद सहाय जी पांडे जी से। और जब मालवी का अग्निमित्रम जब बुंदेलखंडी में किया गया तो वो जो कुछ भी हमने सीखा था तो Karanth जी ने कहा कि ये जो गीत है उसके आप कोरियोग्राफी डांस की आप करेंगे। और कुछ नाटकों में मुझसे मार्शल आर्ट के कुछ सीन है, वदन का सीन है और दूसरे उसमें मुझे उन्होंने मौका दिया। तो और हमारे साथ के और भी गुरुजन थे जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा, जैसे आलोपी वर्मा जी से हमने मेकअप करना सीखा, सुरेश भारद्वाज जी से हमने लाइटिंग सीखी और कई डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर्स तो खैर वर्ड फिल्मों में आ जाता है, तो फिल्मी होने की वजह से शायद ये शब्द आ गया होगा। मैं ये कहना चाहता था कि कई गुरुजन, संगीत के महागुरु और नाटकों के महागुरु, दुनिया के बड़े बड़े जो थिएटर पर्सनालिटी हैं, डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, उनके साथ हमारे वर्कशॉप करवाया करते थे, हमको सिखाया करते थे। और हम कलाकारों को एक, हर कलाकार पूर्ण थिएटर के रूप में तैयार उन्होंने किया था। Set design, lighting, makeup, dress design, वेशभूषा, पोस्टर डिज़ाइन, संगीत, म्यूज़िक, आपकी कोरियोग्राफी, क्राफ्ट स्टेज का और ब्लॉकिंग, उसके बाद में आप और भी जो आयाम हैं उनको ढूंढना और उसमें कार्य करना, ये एक हमारे लिए एक विद्यार्थी की तरह था। वो कहते थे कि एक कलाकार को जीवन भर विद्यार्थी बने रहना चाहिए ताकि उसको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो मैंने कारंत जी से जो वादा किया था उसको आज भी निभा रहा हूँ। मैं थिएटर देखता हूँ, समय नहीं मिलता इसलिए कर नहीं पाता, लेकिन मैंने अभिनय को कभी नहीं छोड़ा। मैं आज भी अभिनय कर रहा हूँ। मैंने कई फिल्मों में काम किया, उनके आशीर्वाद से उनसे जो कुछ सीखा है वो हमको यहाँ बहुत कुछ करने में और जो सीखा है उससे आगे बढ़ने में आसानी मिलती है और नया नया कुछ ना कुछ सीखता जा रहा हूँ। खैर, जीवन भर विद्यार्थी बना रहना ये सबसे अच्छी बात है। गुरुदेव कारंत जी को याद करते हुए कि वो एक महान गुरु थे जिन्होंने हमें बहुत कुछ सिखाया। हम कच्ची मिट्टियों को एक थोड़ा बहुत जो आकार दिया है, जिसकी वजह से हम आज अपनी एक पहचान बना रहे हैं, उसका सारा श्रेय कारंत जी को जाता है। फिर कभी कारंत जी के बारे में और बात करूंगा। Thank you very much. नमस्ते, नमन कारंत जी।